हेलो दोस्तों मैं सवरो मलिक आप सभी का टोपिक स्टडी में स्वागत करता हूँ दोस्तों डेलवे गुरूप डी का थर्ड सिप्ट का भी एक जाम हो चुका है अभी बहुत सारी कोशन्स मुझे मिल गए हैं थर्ड सिप्ट के और देखे दोस्तों मैं अकेडमी की लर्निंग पे पड़ा रहा हूँ यहाँ पे मैंने बहुत सारी मैथ की वीडियो अपलोड की है अगर आपको वीडियो देखनी है अनकेडमी का लर्निग आप डाउनलोड करके आप मुझे फोलो कर सकते हैं और उनसे भी वीडियो को देख सकते हैं तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो को और बहुत ही इंपोटेंट वीडियो रहने वाले तो प्लीज आइंड तक देखेगा और मैक्सिमम लाइक करेगा आज देखते हैं कितने बच्चे लाइक करते हैं क्योंकि मैं आपके लगातार तीनों सिफ्ट का अनलेसिस कर रहा हूं बहुत सारे मतलब बच्चे वीडियो देखते हैं बट लाइक नहीं करते हैं तो कम से कम एक लाइक तो कर दिया करें ना ठीक है चलिए फिर स्टार्ट करते हैं पहला कोशन है कौन सी नदी भारत में नहीं भारत से नहीं निकलती है या आपका बरंपूत्र राइट आंसर हो जाएगा ठीक है नेक्स्ट आपका 45-वे Chief Justice of India कौन है या आपके दीपक मिस्रा इसका राइट आंसर हो जाएगा नेक्स्ट आपके कोशन साची का स्टूप किस नोट के उपर बना होता है या आपका 200 रुपे का जो नोट होता है या आपका 200 रुपे का जो नोट होता है या जो अभी आया है नया इसके उपर आपका साची का स्टूप बना हुआ है ठीक है नेक्स्ट आपका विरिंद्र सहवाग के बाद किस भारतिय बैट्समैन ने टेस्ट में 300 रन बनाई या आपका करुण नायर राइट आंसर हो जाएगा ठीक है नेक्स्ट आपका कोशन है होकी में सबसे कम उम्र में गोल की पर बनने वाला थीक है बनने वाला खिलाडी केविन इसका राइट आंसर हो जाएगा लारेल के brand ambassador कोन है अभी दीपिका पादू कोन है ठीक है यह कहीं बार इसके change हो चुके हैं बट अभी current में जो है दीपिका पादू कोन है नेक्स्ट आपका मुंबई इंडियन्स का मालिक कोन है तो आपका मुके संबानी और रिलाइंस इसका राइट आंसर हो जाएगा जो भी आपको option में दीखे वो इसका राइट आंसर हो जाएगा ठीक इन दोनों में से नेक्स्ट आपका film fair 2017 में best actor award किसको मिला या आपका अमीर खान इसका राइट आंसर हो जाएगा ठीक है भई देखे फिर दुबारे से आपके जो बहुबली movie है उससे फिर से दुबारे से पूछे जाने लगे है question आज दो question आए है तो पहला question तो यही आपका बहुबली movie में भलाल देव का रोल किस ने किया था या आपका राना दगुबती इसका राइट आंसर हो जाएगा ठीक है next question है आपका SBI के chairman भी पूछा गया है Rajnees Kumar इसका राइट आंसर हो जाएगर कुछ question इसमें mix है first or second shift के भी ठीक है तो सारे के सारे question ये third shift के नहीं है कभी आप बाद में बोले मुझे कि ये question तो नहीं आए थे ये नहीं आए थे ठीक है तो ऐसे comment मत कि अगरे जो आपको questions पता है तो वो आप comment कर दिया करें ताकि कि दूसरे बच्चे का भी help हो जाए ठीक है यहाँ पर एक था operation इंसानियत किस से related है यापका बंगलादेश में चलाए गया था operation इंसानियत ठीक है प्रोपेन का सूतर यहाँ पर पूचा गया था तो C3H8 right answer हो जाएगा formula of power यहाँ पर कुछ इस से related numerical था आपका सायद ठीक है तो formula of power क्या जगा work upon time यह right answer हो जाएगा ठीक है focal length of convex lens इसकी negative होती है ठीक है focal length तो यह आपका पूचा गया था एक question देखे आपका यह दुबारे से repeat हो गया जड़तो का नियम किस ने दिया था यह आपका Newton ने दिया था यह question आपका पहले भी आ चुका है देखे question अगर देखा जाए तो बहुत सारे repeat हो रहे है ठीक है और आपको ऐसा लगता है कि Lucky question नहीं आ रहा है क्योंकि बहुत सारे बच्चे बोल रहे है कि daily repeat हो रहे है question तो इतने repeat नहीं होते है वहां से डाउनलोड करके पढ़ लिए, जब बहुत फायदा मिलेगा, अगर आप सारे के सारे अनलेसिस देखके जाते हैं, ठीक है, नेक्स्ट आपका है, अलिमेंट नंबर 57, किस समूज से संबंधित है, यह आपका ब्लोक F में आता है, ठीक है, तो आवर्थ सार निस आपके प्रियोडिक टेबल से बहुत सारे कोशन्स पूछे जा रहे हैं, तो उसको तो आपको पढ़के जाना ही जाना है, ठीक है, लार में एंजाइम मोजूद है, आपका एक तो होता है, पतालीन और एक होता है, लिओ जीमस, राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, next आपका हड़ी को हड़ी से जोड़ता है आपका tendon होता है देखे हड़ी को हड़ी से जोड़ता है tendon और muscles को हड़ी से जोड़ता है आपका ligament तो इन दोनों को याद रखे का ये साथ question पूछे गाते ये भी मैं आपको इसके साथ में बता देता हूँ एक बर जल्दी जल्दी से देख लेते हैं इनको भी ठीक है यह बिल्कुल 100% जितने भी कोशन लेके आँ ना सारे के सारे रियल ऐर ऐसे मत बोल अगरो बहुत मैंनत से कोशन बनते हैं टीक है यहां पर पहला है भारत के पहले मुस्लिम प्रिजिडेंट कौन थे यह आपके जा इस्पोर्ट अचोर्टी ओप इंडिया की स्थापना कब हुई थी 1961 में यह कोशन आपका रिपीट हो सकता है फतेपुर सीकरी में किसका मकबरा बना हुआ है यह आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे ठीक इसका राइट आंसर क्या होगा सिकंद्रा यानि कि आग्रा में में किसका मकबरा बना हुआ है अकबर का बना हुआ है यह कोशन भी आपका रिपीट हो सकता है यह दोनों कोशन आपके पूचे गया है फर्स्ट और सेकिंड या थर्ड शिप्ट में अब यह एक्जेक नहीं पता कि कौन सी सिप्ट का कोशन है फोर्स की SI unit यहापे पूची यह आपकी newton right answer हो जाएगा राष्टिय विकास परिसद की स्थापना कब हुई थी यह वही आगया उपर 6 अगस्त आपका 1952 में ठीक है यकरत किस से बना हुआ है तो यह यह भी आप मुझे comment box में बताएंगे ठीक है जीटी रोड का निर्मान किसे ने करा था यह मैंने आप आपको बता दिया था first और second shift के analysis देख लेना और अच्छे से सारे के सारे questions बहुत सारे पता सेल जाएंगे सेर सासूर इसका right answer हो जाएगा DMK and RDMK छेतर पार्टी किस राज्य से सम्मधित आपका तमील नाडू इसका right answer हो जाएगा 2008 का fitness actor award किसको मिला था अकसे कुमार इसका right answer हो जाएगा अकबर का जनम कहां पर हुआ था यह आपका साय थर्ड shift का question है और यह है अमर कोट पाकिस्तान में जो पढ़ता है और इसका जो जनम हुआ था अकबर का 15 October 1542 में हो था तो यह भी आप ज्यान रखेगा आगे यह भी पूछा जा सकता है ठीक है मनसब्दारी परता किस ने सुरू की थी तो आइचिंग यह अकबर नहीं की थी देखिए अकबर से लेटर कहीं कोशन पूछे गए हैं तो एक बार अकबर से लेटर पढ़ लीजेगा और जिनके आगे आने वाले exam है तो जरूर पढ़ लीजेगा क्योंकि कल रिपीट होना ह बट आगे तो जरूर होना है ठीक है तो चलिए नेक्स्ट बात करते हैं अब reasoning की sorry math की कर लेता है पहले math की questions है तो यह question है आपका देखे एक यह second shift का question है तो यह मैंने नहीं करा था अभी तक तो मैं आपको करा देता हूँ देखे जब भी इस तरीकी से point में values होती है तो बिल यह आपका question था तो आप यह बताईए मुझे मैं इसको 10.8 days को ऐसे लिख सकता हूँ 108 upon मतलग भी point अटाऊँगा नीचे 10 लगा लूँगा इसमें भी point अटाऊँगा नीचे 10 लगा लूँगा ठीक है तो कोई problem नहीं है तो बस मैंने इतना ही काम किया है और उपर तो सब कु भूल जाएए इस दसको भी तो 108, 216 और 18 का LCM ले लिजिए तो कितना LCM आएगा यहापे 216 LCM आ जाएगा ठीक है तो 216 आपका जो LCM आया है अगर मैं इसको 108 से डिवाइड करता हूँ तो कितना कितनी बार जाएगा two time तो two की multiply अब आप 10 में कर दीजिए तो यहापे यह ए एक दिन में 20 unit work करता है और 216 को, 216 से डिवाइड करेंगे तो एक बार जाएगा Multiply करेंगे 1 से तो 1 की Multiply 10 में करेंगे तो 10 आएगा यानि कि B एक dhn में 10 unit work करता है 216 लक और 3 से भाग करेंगे तो कितना आएगा 12 यानि कि C एक दिन में 12 यूनिट वर्क करता है अब पूछा कि 3 उद मिलके अगर इस काम को करें टोटल वर्क को तो कितना दिन में कर लेंगे तो 216 को इस से यानि इन्हें सभी को पलस करें कितना आएगा 20, 30 और 42 यानि कि 42 से डिवाइड कर देंगे तो कितनी बार जाएगा आपका ये यहाँ पर यानि कि पूरा 5 तो आपका पूरा कंप्लीट आजाएगा फिर 6 बटे 42 से बचेगा तो 6 से एक बार जाएगा 7 बच चल जाएगा यानि कि 5 सही 1 बटा 7 आपका राइट आणसर आजाएगा ठीक है तो एक चीज मैं आपको यहाँ पर बताना चाहूंगा देखे बहुत से बच्चे सोचते हैं कि जब फ्रेक्शन में वैल्य होगी तो मैंने तो आपको सीधा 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 रखाएगी 10 10 में करता है 20 में करता है अगर यही फ्रेक्शन में वैल्य होती है तो तब भी कोई प्रोब्लम नहीं है ठीक है एल्सियम आप लीजे सिर्फ उपर उपल वाली अमांट का यानि कि जो भी उपर होगी ठीक है जो फ्रेक्शन में लिखे एक कोशन था आपका ये कि 25 लड़कों का ओसत वजन 50 किलो ग्राम है एक नया लड़का आने से ओसट एक किलो ग्राम में बढ़ जाता है तो नए लड़के का वजन कितना है तो यहाँ पे देखिए 25 लड़कों का अकुल वजन कितना होगा 50 की गुणा 25 में कर देंगे 1250 हो जाएगा ठीक है फिर एक लड़का आया और उसके आने से जो ओसत वजन है वो कितने से बढ़ गया एक किलोग्राम से तो यहाँ पे एक नया लड़का है इसका मतलब 25 से बढ़ कितने होगे 26 लड़के होगे तो 26 लड़कों कुल वजन कितना ह हो जाएगा अब यहाँ पे एक ट्रीक होती है जिसमें आपको कुछ भी यह मल्टिप्लाइ करने की जोरत नहीं होती है 50 और 26 आपको सीधा पलस करना राइट आंसर लिख देना है इसका रीजन यह है एक पर छोटा चीज समझ लीजिए क्योंकि यह अगर समझ गे तो जल्द लेके आएगा एक्स्ट्रा कितना लेका है उसने एक एक किलोग्राम से सभी का वजन बढ़ा दिया तो आपको यहाँ पे क्या करना है वह पचास तो अपने साथ में लेके आए गए आएगा फिर एक्स्ट्रा कितना लेका है वह एक्स्ट्रा लेका है एक एक किलोग्राम सब का बढ़ा है यानि कि खुद का तो बढ़ा है बढ़ा है 25 का बढ़ा है तो 26 में एक की multiply करेंगे तो 26 यह आएगा 50 और 26 को plus करेंगे तो 76 यह आपका right answer हो जाएगा तो आसा करते हूँ कि समझ में आगया होगा ठीक है और एक question ता और देखे math के इतने question क्यों रहे है ठीक है आपका exam पूरे इंडिया में चल रहा है तो सायद आपकी shift में ना पूछे गया हो एक दो question ऐसा भी तो हो सकता है ठीक है चली एक question था आपका एक आदमी A को 3000 रुपे 6% की दर से 2 साल के लिए देता है यानि कि A आदमी एक आदमी ने A को 6% की दर से 3000 रुपे दिये फिर वही amount A ने B को दे दिये और उसने B को कितने पर दिये 9% की दर से तो यहाँ पर यह पूछा गया है कि A को कितना profit हो रहा है तो आपको सीधा सीधा नजर आ रहा है कि 3% का profit हो रहा है तो आप यहां पे आप यह नहीं करेंगे कि पहले इसका 6% निकालेंगे और फिर इसका 9% निकालेंगे और फिर इसका difference निकालेंगे ऐसा कुछ नहीं करना है direct percentage का difference देखे 3% का, तो सीधा-सीधा A को 3% का profit हो रहा है ठीक है, तो आपको क्या करना है, 3000 का सीधा-सीधा 3% निकाली और 2 साल का, ठीक है, क्योंकि 2 साल के लिए amount दी है, और इसने भी आगे 2 साल के लिए ही दी है, तो कितना आएगा 90, तो 90 एक साल का है, तो 2 की multiply करेंगे, तो 180 यह आपका 180 right answer हो जाएगा ठीक है, तो आज़ा करता हूँ कि आपको इस question भी समझ में आ गया होगा, ठीक है चलिए, एक question था आपका, कि A और B की IU का ratio आपका यहाँ पर दिरेक्खा था 5 is to 4, तीन साल बाद उनकी IU का ratio दिरेक्खा था 11 is to 9, B की वरतमान IU यहाँ पर पूछी गई थी, तो यह question आपका, सायद first shift में भी पूछा गया था, बिल्कुल इसी type का question, बस यह थोड़ा सा change था, तो यहाँ पर कैसे करना होता है, भई A और B की IU का ratio दिरेक्खा है 5 is to 4, और दोस्तों बहुत सारे reasoning के question भी है, तो वीडियो को लगातार भी देखते रही है, ठीक है, अगर आप आपने हाँ तक देखिए, reasoning के बहुत सारे question से आज मेरे पास, वो भी मैं discuss करने वाला हूँ, तो यहाँ पर देखिए 5 5X हो जाएगर 4X हो जाएगा AB की IU, ठीक है, इसमें 3-3 तीन साल बाद का ratio दिरेक्ख 11 to 9 तो 3-3 plus कर देंगे दोनों में, ठीक है तो यह इस ratio के equal हो जाएगा ठीक है भई, आपकी समझ में आ रहा है न A और B का, IU का ratio 5 is to 4 है, तो यहाँ पर इनकी IU कितने हो जाएगी, 5X और 4X तीन साल बाद का ratio यह है अगर मैंने में 3-3 plus कर दूँ तो इस ratio के equal हो जाएगा बस आपको यही छोटी सी equation बनानी होती है, उसके बाद तो आपको cross multiply करनी है और आपका answer आ जाएगा 9 कि इदर करेंगे, कितना हो जाएगा और इसमें से इसको minus करेंगे तो 6 यहाँ पर आपको X की value कितनी मिल गई 6 मिल गई है और आपको पता है कि B का जो present में IU कितनी है, 4X है तो X की जगें आप 6 रख दीजे तो आपका rate answer आ जाएगा, ठीक है, तो B की age कितनी आ जाएगी 4 x 6 करेंगे, तो 24 year यही आपका rate answer हो जाएगा तो आइसा करता हूँ कि आपको एक question समझ में आगे होगा एक question और है, बहुत ही अच्छा सा question है यह बिल्कुल exact इसी form में था तो मैं आपको इसी form में समझा देता हूँ इसको यहाँ पर दिरेक्खा था कि A किसी काम को 20 दिन में कर लेता है और B किसी काम को 80 दिन में कर लेता है यहाँ पर जो situation तीस में वो देख लेता है दोनों काम सुरू करते है ठीक है, तीन दिन बाद A काम को छोड़ देता है तीन दिन बाद A काम को छोड़ देता है पांस दिन के लिए यहाँ पर ध्यान दखेगा बस 5 दिन के लिए छोड़ता है छोड़ देता है तो पूरा काम होने में कितना समय लगेगा कुछ इस टाइप का कोशन था तो यहाँ पर आपको क्या करना है इन दोनों का LCM लेंगे LCM तो 80 रह जाएगा ठीक है 80 हो गया तो एक एक दिन का वर्क न वर्क और तीन दिन तक करेंगे तो कितना हो जागा 15 वर्क यानि कि 15 वर्क तो इन दोनों ने मिलके किया होगा ठीक है तो 80 में से 15 माइनस कर देंगे बचा कितना 65 अब इस 65 में 5 दिन अकेला B कारे करेगा क्योंकि 5 दिन की छुट्टी पे चल गया A तो अब 5 दिन में B कितना करेगा एक दिन में A करते तो 5 दिन में 5 करेगा तो 65 में से हम 5 को माइनस कर देंगे तो बचा कितना 60 अब फिर दुबारे से A आ जाएगा ठीक है A आने के बाद में फिर एक दिन में 5 उनिट पर खोना स्टार्ट हो जाएगा तो 60 को 5 से डिवाइड करेंगे तो कितना हो पर चला गया था और उसके बाद एक आने के बाद में फिर 12 दिन इन दोनों ने किया तो टोटल टाइम देख लिए जोड करके इनके कितना हो रहा है तीन पांच बारा तो कितना हो जाएगा 20 यह 20 डेज में आपका राइट आंसर हो जाएगा तो आसा करता हूं कि यह कोशन अब आपको समझ में आगया होगा ठीक है और यहाँ पर रिजिनिंग के कुछ कोशन की बात कर लेते हैं ठीक है अभी कुछ कोशन और भी हैसा है मैथ के वह बीच में मिक्स हो गया आज सारे के सारे मैं जल्दी में वीडियो लाएँ बना के बहुत सारे कोशन क्लेक्ट की है तो टाइम हो गया था बहुत जादा तो इसलिए मैं जल्दी से वीडियो बना के लेक्या हो मैथ के अभी कुछ कोशन और भी बचे हो है साथ वो बाद में देखने को मिलेंगे और सारे टोपिक भी डिसकस करेंगे मैथ के और आपके रीजिनिंग के जितने भी जिस टोपिक आपके कोशन पूचे गए तो यहाँ पर एक कोशन था पहला कथन था किस कर से सभी कापी किताब है कोई किताब पैंसिल नहीं है और सभी पैंसिल रबर है ठीक है तो यहाँ पर देखें दो अलग-अलग वेंड डियाग्राम बनेगे सभी कोपी जो है वो किताब है तो सभी pencil नहीं है सभी pencil rubber है तो pencil सभी के सभी pencil rubber है तो pencil के उपर का आपको क्या या आजयेगा rubber का एक VAN diagram आजयेगा तो दो VAN diagram आपके सामसें बन के आ गही है तो इन से देख लिए niszkers क्या क्या निकल रहा है कोई rubber किताब नहीं है बाइ किताब और rubber के बीच में को रिलेशन बताया तो नहीं गया बट नहीं का भी रिलेशन नहीं बतायागा कि इनके बीच में को रिलेशन नहीं है तो इसका मतलब यह गलत हो जाएगा मैं आपको एक चीज यहां पर clear कर देता हूँ बहुत से बच्चे यहां पर यह right लगा सकते हैं ठीक है क्यों लगा सकते हैं क्योंकि यहां पर बोला इनके बीच में कोई relation नहीं दिख रहा है तो when diagram में when diagram का मतलब यह नहीं होता कि यह जो relation नहीं दिख रहा तो इसका मतलब इनके बीच में relation नहीं क्या पता ये वेंट डाइग्राम ऐसे भी तो बन सकता है क्योंकि किताब और पैंसिल का नहीं का रिलेशन है रबर के साथ में कोई नहीं का रिलेशन नहीं है तो आपका ये वेंट डाइग्राम कुछ ऐसा भी बन सकता है ठीक है तो ये आपको खुद में सोचना है बीच में relation नहीं है ठीक है यह वाला आपका गलत हो जाएगा sorry यहाँ पर दूसरे वाला है कुछ कोपी रबर है तो आपका कोपी और रबर के बीच में भी correlation नहीं बताया गया तो यह भी आपका हड़ जाएगा ठीक है तो दोनों ही गलत हो जाएगे एक कोशन और देखते हैं कतन है आपके कुछ पे भोजन है कुछ पे आपका भोजन है ठीक है सभी भोजन मीठे है तो आपका क्या बनेगा कुछ पे यह पे आपने बनाया और कुछ पे आपका यह भोजन हो गया ठीक है फिर सभी के सभी भोजन मिठे बताएं तो सभी के सभी भोजन आपके मिठे हो गए तो यहाँ पर पहला क्या बोलाएं कम से कम कुछ मिठे पे हैं तो कुछ मिठे पे हो सकते हैं बई यहाँ पे नेक्स सभी पे मीठे हैं, तो सभी पे तो मीठे होई नहीं सकते, किसी भी कंडिशन पे, सभी के सभी पे मीठे कब होंगे, जब यह इसके उपर को आ जाएगा, मीठे वाला डाइग्राम, यह भी आपका कट हो जाएगा, ठीक है, तो यानि कि पहला राइट होगा, दूसरा गलत हो जाएगा, एक वेंड डाइग्राम आपको बताना था, कि अपरादी जज और चोर के बीच में वेंड डाइग्राम बताईए, मैं आपके एक चीज़ और दुबार से रिमाइंड करा देता हूँ, सायद आपको ऐसा लगे कि ये कोशन्स नहीं है, तो यहाँ पर तीनों सिप्ट के कोशन्स है, तो ये किस सिप्ट में आया है, ये मुझे नहीं पता है, तो आप थोड़ा सा धहरिया रख रहे हैं इन जी जोगों बोलने में बहुत जल्दिल करते हैं, कुछ बच्चे तो कमेंट करने में, गंदा कमेंट करने में, वो पर्मनेंट के लिए ब्लोक भी हो जाते हैं, ठीक है, तो जो ये कमेंट करते हैं, ऐसे तो आप थोड़ा सा सोच समझ के कमेंट क्या करें, और जो अच्छे कमेंट करते हैं, उनको दिल से धन्यवाद, और जो हमेशा लाइक करते हैं, उनको भी दिल से धन्यवाद, ठीक है, तो यहाँ पे अपरादी जज़ और चोर का venn diagram आपको बताना था, तो यहाँ पे देखिए, जो चोर होगा हूँ, हमेशा अपरादी तो हो गई, ठीक है, तो यह सभी के सभी चोर अपरादी हो जाएंगे, यह हो जाएगा, बट जज एक अलग चीज है, तो यह तो जज का इनके साथ में कोर्रेलेशन नहीं होगा, तो कुछ इस टाइप यह पूर्धारणाई के भी देख लेते हैं, यहाँ पर देखा है कथन, मैं जब भी परेशान, परेशानी में होता हूँ, पर्भू का समरन करता हूँ, ठीक है, तो यहाँ पर दिया गया है कि जब भी मैं परेशानी में होता हूं अब इसे रियल्टी और इसे मतलब थोड़ा सा लोजिकली ले के चलना मतलब रियल्टी में मतले के चलना ठीक है ना तो मैं जब भी प्रेसानी में होता हूं तो पर्भू का सम्रन करता हूं ठीक है पूर्धार्णा यहां पर क्या क्या है प्राथना से समश्या हल हो सकती है जब हमें कुछ प्रोब्लम होती है तो जिससे हमारी प्रोब्लम सोल हो सकती है वह याद आता है तो सायद हमारा यहां पर हो सकती है बोला गया तो सबसे में चीज़ यह है तो यह राइट हो जाएगा ठीक है कभी भी आप सोच के देखीगा problem हल हो सकती है बोला अगर यहां पर बोला जाती problem problem हल हो जाएगी तो वह गलत हो सकता था बट यह सही है ठीक है next आपका मनुष्य का परम करतव्य पर्भू की प्रातना है तो यह एक statement हो गई ठीक है न मतलब बोलते नहीं कि हमारा पूजा करना एक करतव है धरम है तो यह चीज यह आपका कथन से रिलेट नहीं कर रहा है बट पहले वाला आपका right answer हो जाएगा ठीक है इसके पीछे लोजिक भी यह है कि जब भी हमें कोई problem होती है तो जो हमारी problem को soul कर सकता है अप उसको ही याद करते है ठीक है ना तो भगवान भी हो सकता है को इनसान भी हो सकता है अगर यहाँ पर कुछ special से कथन दिया होता और उसमें नीचे फिर special से कोई आपका एक अलग से मान लिजे किसी का नाम दिया होता तो वो भी आपका right हो सकता था समझे ना आपका यह मतलब कथन दे दे जाता और special किसी का नाम mention कर दे जाता उसमें तो आपका यह right हो सकता था वो condition भी ठीक है ना क्योंकि कथन निसकर से में हम real life में नहीं जाते हैं हम logically सोचते हैं ठीक है next आपका अयोद्ध का विवाद 350 वर्सिय प्रस्ट भूमी वाला है ठीक है जो अल्क अल्क काल में हल नहीं हो सकता है ठीक है कुछ इस तरीके से आपे लिखा हुआ है और यहाँ पर दिया क्या गया है अयोद्ध के विशय में कुछ समश्य है तो बिल्कुर सही है देखे यहाँ पर जो दिया गया है कि अयोद्ध का विवाद 350 वर्सिय प्रस्ट भूमी वाला है ठीक है तो इसका मतलब यह काफी पुराना है ठीक है काफी लंबा समय से है ठीक है तो यहाँ पर अयोद्ध के विशय में कुछ समश्य है तो ठीक है बई बिल्कुर सही है यहाँ पर क्योंकि कुछ ना कुछ समश्य होंगे तभी तरह लंबा यह है ठीक है दूसरा है समश्या के हल में लंबा समय लगेगा तो यह तो यहाँ पर बिल्कुल यह statement ही बोल दी ना जो statement बोली गई थी वही आपका यहाँ पर पूरधाने बोल दी गई है तो यह आपका right नहीं होगा विकोज इसके पीछे logic यह ही है कि जो यहाँ पर आपका statement में बोल गई है वो ही यहाँ पर conclusion में दिखाने की करने वाले है तो यहाँ पर है आपका minus 1, 0, 3, 8, 15 इस तरी किसे लिखा हुआ है तो इस सीरीज को कैसे पूरा करेंगे तो minus 1 है से 0 पर पहुचा है इसका मतलब plus 1 हो रहा होगा ठीक है इसमें फिर next 3 आया तो plus 3 यानि कि 2, 2 का increment होता चला जाएगा ठीक है भई यहाँ पर 3 से आपका 8 में जाएगा तो plus 5 होगा यानि कि 2 का increment फिर दुबार से हो गया फिर 2 का करेंगे तो 7 plus कर देंगे और फिर 2 का plus करेंगे तो आपका 9 plus हो जाएगा ठीक है तो यहाँ पर इसका मतलब क्या होगा 24 4 इसका right answer हो जाएगा तो right answer क्या होगा 24 तो इस type की बहुत सारी series आ रही है बहुत ही सारी मतलब तो एक दो पता चलती है तो मैं आपको थोड़ा सा idea दे देता हूँ ठीक है एक question था आपका 4 question mark यहाँ पर लगा हुआ है multiply 2 plus 1 आपका 79 लो multiply 2 plus 1 158 इसका हो जाएगा right answer ठीक है sorry मतलब आपका right answer तो 9 हो जाएगा ठीक है मैंने सुचा last वाला बताना था तो यहाँ पर right answer आपका 9 हो जाएगा ठीक है तो इस तरीकी से आप इसको calculate कर सकते थे ठीक है यहाँ पर कुछ देखते हैं आपके coding decoding से ठीक है तो यहाँ पर बोला गया है कि victory को अगर y, l, f, w, r, u, b लिखा जाता है तो failure को क्या लिखा जाएगा तो यहाँ पर इन में आपको थोड़ा सा यह पता न चीए कि यह किस number पर आते हैं कि V किस number पर आता है I किस number पर आता है अगर यह आपको याद नहीं है मैंने आपको हमेशा I की वीडियो में हरे एक वीडियो में बताए रहा हूँ कि इनके number से याद होने चीए alphabet के number याद होने चीए अगर याद है तो बहुत ही जल्दी आप catch कर जाएंगे कि इसका यह code कैसे बना है जैसे अब यहाँ पर प्लस 3 चल रहा है सभी में प्लस 3 कर जा गया है सभी के सभी words में तो आपका next यह Y, L, F, W, R, U, B मतलब code बन गया है ठीक है तो V में प्लस 3 करेंगे तो Y हो जाएगा तो नीचे भी आपका failure जो लिखा हो है इसमें प्लस 3 कर देंगे तो F में प्लस 3 क्या तो I बन गया A में प्लस 3 करेंगे तो D आ जाएगा I में प्लस 3 करेंगे तो L L में प्लस 3 करेंगे तो O और U में प्लस 3 करेंगे तो X और R में प्लस 3 करेंगे तो U और E में plus 3 करेंगे तो H तो आपका right answer क्या हो जाएगा IDLOXUH right answer हो जाएगा तो इस तरीके के बहुत सारी questions है एक question हो रहे हैं आपे drink को अगर JMHQ लिखा जाता है तो यहाँ पर चलता है minus 1 ठीक है यानिकि इससे पहले वाला word कौन सा हो जाएगा आपका sorry दोस्तों वाला question आपका कुछ गलती से लिखा गया है ठीक है सायद बताते time किसी बच्चे ने गलती कर दी जो भी हो गया बट वो question गलत है ठीक है उसको पे आप जादा वो मत करीगा highlight मत करीगा ठीक है अब बहुत सारे बच्चे मुझे पता है उस पे ही comment करेंगे तो मैं भी बोल रहा हूँ आपको उस पे comment मत करीगा जो भी question था वो wrong था ठीक है चलिए next आपका ये question देख लेता है जैसे मैंने आपको बताया था कि मतलब कुछ questions रहे गए है मैत के जल्दी जल्दी में बहुत ही जल्दी में वीडियो मैं बना रहा हूँ ठीक है तो इसलिए थोड़ा सा इसमें थोड़ी बहुत मिस्टेक हो सकती है यह आप थोड़ा सा समझा करें क्योंकि यहाँ पर एक चीज समझने की कोशिस करें कि एक तो questions लेके आना मतलब एकदम वीडियो बनाना थोड़ा भी टाइम नहीं मिलता है ठीक है तो इसलिए थोड़ा सा टाइम भी लग जाता है वीडियो आने में भी और यह सब कुछ थोड़ी बहुत जोगलती होती है यह भी सका ही रीजन है 220 रुपे की राशी हो गई ठीक है ब्याज की दर ज्याद कीजिए अब यहाँ पर मुझे यह बताइए पहले वर्स के अंत में 200 रुपे हो गए और दूसरे वर्स के अंत में 220 हो गए ठीक है तो यहाँ पर इन दोनों का difference कितना है 20 और year का difference कितना है आप मुझे ये बताईए, जो first year का जो interest लगता है, वो कोई simple interest और compound interest में कोई अंतर होता है, नहीं होता है ना, second year में जाके interest पे, मतलब आपका difference आना है, स्टार्ट होता है, ठीक है, क्योंकि जो चक्रवरती भी आज होता है, उस पे interest पे भी interest लगने स्टार्ट होता है, बट simple interest में आपके एक fixed amount रहती है, वो ही आपके लगती जाती है, तो इसका मतलब जो 20 rupees लगे होंगे, यहां से आज तक बढ़के आए, यह किस पे लगे होंगे, यह 200 पे लगे होंगे, ठीक है क्योंकि increment जो हुआ है, यह किसका हुआ है, यह आपका, इससे increment हुआ है, ठीक है, क्योंकि यहां पे जो दिया गए है, पहले अंत के 200 थे, और दूसरे वर्स के अंत में आपका 220 हो गए, तो 20 का जो increment हुआ है, यह 200 पे हुआ होगा, ठीक है, तो इसका मतलब आपको बस पूरा question मिल गए है, अब आपको SI का, जो simple interest का formula है, वो apply करना है, क्योंकि हमें एक year का interest भी मिल गया है, उसकी principal amount भी मिल गई है, और आपको निकालना क्या है, इसमें ब्याज की दर ग्याद कीज़ा, निकी R आपको निकालना है, तो ऐसा ही यहापे, आपको कितना होगा 20, ठीक है, 200 आपका principle है, R आपको निकालना है, year कितना है, 1 और upon 100 कर देंगे, तो यह आपका सीधा-सीधा answer निकल के आजाएगा, तो 0 से 2-0 हो जाएगी, ठीक है, और इस तरीके से cross multiply कर लेंगे, तो कितना हो जाएगा, आपका R बराबर, यानि कि 2 R बराबर, यह 2 भी तो है न, 2 R बराबर कितना हो जोगा 20, तो इससे कट करेंगे, तो R की value आपके आजएगी, 10% यही आपका right answer हो जाएगा, तो आसा गरता हूँ कि धीमी गती वाली रेल गाड़ी में बैठे एक आदमी को 5 सेकंड में पार कर जाती है, तो तेज गती वाली रेल गाड़ी की लंबाई ग्याद कीजे, ठीक है, अब यहाँ पे क्या है कि जो एक जो आदमी बैठा है रेल गारी में ठीक है ये मान लीजिए बैठा है और ये तेजगती वाली रेल गारी इसमें बैठे वैक्ति को कितनी पांच सेकन में पार कर जाती है तो अब आपको क्या ध्यान देना है यह जो रेल में बैठा आजमी है ना सिर्फ इस पे ध्यान देना है इस girl की लंबाई को भूल जाना है ठीक है और जो इसमें यह speed है यह समझे इस आदमी की speed है ठीक है ना क्योंकि जब रेल हमें पारी से करना है पूरी train को पार करने की हमें देखना ही नहीं है तो हमें सिर्फ इससे मतलब होना चाहिए अब जो चाल है इसकी 20 क्रण परती गंटा यह समझे आदमी की चाल है ट्रेन की चाल नहीं आदमी की चाल है ठीक है तो इसको कैसे करते हैं जब एक ही तिसा में जाते हैं तो दोनों की चाल का डिफरेंस ले ले लेते हैं ठीक है इतना तो पता है न आपको तो दोनों की डिफरेंस लेंगे कितना हैगा 20 अब यह किलोमेटर पर आर में है और जो आपकी पर second आपका आ जाएगा ठीक है तो अब यहाँ पे आपको क्या लिख रहा है देखे टाइम बराबर क्या होता है length of train अपोन में speed 1 or speed 2 यानि कि speed 2 यह किसकी माने यह आदमी की speed है 20 km परती घंटा train की नहीं है अगर train को पार करते condition समझे दोनों की दोनों अगर आदमी को पार कर रहे है तो यहाँ पे length of train सिर्फ fast वाली train का ही आपको लेनी है अगर किसी train को दूसरे वाली train को पार करना था तो length of second train भी आपको लेनी थी length of second train भी आपको लेनी थी दोनों की length पलस करके जब इनकी speed से difference से डिवाइड करना था बट अभी यहाँ पे एक आदमी को cross कर रही है तो सिर्फ आपको इस आदमी को cross करने पे ही ध्यान देना है ठीक है तो यहाँ पे देखे time बराबर L upon S1 minus S2 हो जाएगा तो 5 second है आपका L आपको निकालना है 50 बटे 9 यहाँ पे लिखा है तो यहाँ पे क्या हो गए 9 तो पर चले जाएगा L के पास तो यहाँ पे क्या हो जाएगा 5 बराबर L into 9 upon 50 तो इनकी cross multiply कर लीजे तो 9 L यह हो जाएगा ठीक है 9 की multiply L में तो 9 L और यहाँ पे कितना हो जाएगा 250 तो L बराबर 250 को divide करेंगे 9 से तो कितना हो जाएगा आपका length 27.78 मिटर की यह train हो जाएगी तो आशा करता हूँ कि आपको यह समझ में आ गया होगा सब कुछ ठीक है तो चलिए आप discuss कर लेते थोड़े से यह जो topic है आपके देखें लगादार आपके time and work से questions है ठीक है किसी किसी shift में तो last वाली shift में सायद आपके 2-3 questions पूचे गए board mass से अच्छे कासे questions पूचे जा रहे है HCA Palsium ठीक है भई और जाने के आगे number लिखे है न questions of number in पर मतलब ध्यान मत दिज़ेगा कहीं से अलग पूचे जा रहे है बस आप topic देख लिजे square root से question है ठीक है इसको भी आप अच्छे से देख लिजे और इसमें कोई देखने की ज़रत भी नहीं है क्योंकि अगर आप daily analysis भी देख रहे हैं तो एक दो question में daily आप इसको कराई रहा हूँ profit and loss बहुत ही आसान chapter है easily आप कर लेंगे कैसा भी question हो pipe and system की भी आप easily question कर लेंगे probability percentage, mensuration, pie chart ठीक है आज आपका graph वाला भी पूचे जा रहा है pie chart वाला अभी 2-3 दिन पहले मतलब start हुआ है पूचे जाना अब बार graph वाला भी आने लगा है तो उसकी भी में एक दो वीडियो आपको provide कराने वाला हूँ या फिर analysis में ही एक दो question add कर दूँगा ताकि आपको थोड़ा सा idea मिल जाए मैंसुरेशन होगा pie chart होगे आपका SI CI से आपके अच्छे-खासे questions पूचे जा रहे हैं तो आपका समझे बहुत अच्छे से reasoning में score कर पाएंगे और score करना बहुत जरूरी है reasoning में क्योंकि reasoning आपको selection दिला सकता है reasoning का जो portion है आपका बहुत ही आसान पूच जा रहा है maximum बच्ची यही comment कर रहे है कि आपका पढ़ाया बहुत ही जादा आ रहा है तो बहुत ही मतलब अच्छा लग रहा है कि reasoning जीतनी मैंने पढ़ाया उसमें से आ रही है plus math के जो भी मैंने questions करा रहा है maximum questions आप attempt कर सकते हैं अगर आपने सारी video देख रहा है तो यहापे statement, conclusion, coding, decoding slowism हो गया, direction हो गया when diagram से आपका daily एक से दो question आ रहा है कलेंडर से एक एक question दोनों से है series आपका एक से दो question है when diagram मैंने आपको बताई थे mirror image होगा counting figure से भी questions देखने को मिल रहा है तो दोस्तों यह थी पूरी की पूरी video अगर आपके थोड़ी भी पसंद आयोगी तो आसे करता हूँ कि आपने like का बटन अभी तक तो दबाई दिया हूँ अगर नहीं दबाया तो यार दबा दीजेगा कोई भी इसका पैसा नहीं लगता है बस थोड़ा motivation मिलता है इतिने लंबी वीडियो बनाने के लिए कि कहींने कहीं हाँ मैं आपकी कुछ help कर रहा हूँ और आपकी help हो भी रही है और इसकी पीडियाप आप डाउनलोड कर सकते है टेलिग्राम ग्रूप से अगर आपके टेलिग्राम चैनल से अगर आपके पास टेलिग्राम चैनल है मतलब कि आप Telegram चलाते हैं तो महाँ पे आपको Topic Study सर्च करके कुछ नहीं करना है फिर नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है उस पे किलिक करिए तो आप सीधर Topic Study के चैल पे पहुँच जाएंगे Telegram के यहाँ से PDF डाउनलोड कर लीजे अगर आपके पास नहीं है तो सबसे पहले Telegram डाउनलोड करिए Telegram App फिर उसके बाद वहाँ पे जोइन करिए Topic Study को ठीक है तो यहाँ पे आपको यह सारी PDF से मिल जाएंगे फिर यह कोश्ट है कोई चार्ज नहीं है और इनको डाउनलोड करिए फिर पढ़ना स्टार्ट कर दीजे और आज आशा करता हूँ कि आपने यह सब कुछ कर रखा होगा अगर नहीं कर रखा तो जरूर कर लीजेगा आज ठीक है तो चले फिर मिलते नेक्स वीडियो में वीडियो को देखने बहुत बहुत धने बाद आपका दिन सुबो